हे एवरीवन, आज बनाएंगे कैडबरी स्टाइल nutties आलमंड। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होंगे और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में डालेंगे दो टेबल स्पून के करीब चीनी और डालेंगे एक टेबल स्पून पानी और चीनी को तब तक पकाएंगे जब तक कि अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। जब चीनी एक बार अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें हम डालेंगे आलमंड। तो मैंने यहाँ पर आधा कप आलमंड लिया है और इसमें हम डाल करके इसे पकाएंगे। पहले ये स्टार्टिंग में ड्राई हो जाएगा, मतलब जो चीनी है वो क्रिस्टल बन जाएंगे और जैसे ही वो चीनी क्रिस्टल बन जाए तो फिर ये धीरे धीरे मेल्ट होना स्टार्ट होगा, तभी हमारा कैरामल आलमंड बन करके यहाँ पर तैयार होगा। तो यहाँ पर ये एकदम अच्छे से एकदम ड्राई हो चुका है और अब ये धीरे धीरे मेल्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये मेल्ट होना भी स्टार्ट हो गई। इस स्टेज में आप चाहें तो एक चुटकी नमक भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये कैरामल पूरा अच्छे से बन करके तैयार हो गया है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे निकाल लेंगे इको बैग में। Eco bag hundred percent eco friendly है, नॉन स्टिकी है और रीयूजेबल है। तो इसमें हम रख देंगे अपने आलमंड्स को और इसे अच्छे से फैला लेंगे ताकि जो आलमंड्स है वो आपस में चिपके ना और सारे अलग-अलग रहें। चाहे तो जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो आप इसे हाथों से भी अलग-अलग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तुरंत एक से दो मिनट में ठंडा होने लगता है। पाँच से सात मिनट होते होते ये पूरे अच्छे तरीके से ठंडा और क्रंची हो जाता है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर अच्छे से हाथों से छू पा रही हूँ और सारे आलमंड्स एकदम अलग-अलग हैं। तो एकदम क्रंची टेस्टी आलमंड्स यहाँ पर कैरामलाइज आलमंड बन करके तैयार है। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। लेकिन अब हम चलेंगे आगे की प्रोसेस में। तो इसे रखते हैं साइड में और एक बाउल में डालेंगे हम आधा कप Chocolate. तो ये डार्क Chocolate है। आप अगर अच्छी क्वालिटी की Chocolate लेंगे तो जो nutties आलमंड बनेंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो इसे अब क्या करना है, डबल बॉयलर की मदद से मेल्ट कर लेना या फिर आप इसे थर्टी सेकेंड थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव भी कर सकते हैं। उसे रखेंगे साइड में। अब जो almonds है उसे हम क्या करेंगे कि एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और बाउल को हल्का टिल्ट करेंगे और हाफ टी स्पून के करीब इसमें मेल्टेड Chocolate ऐड करेंगे। स्टार्टिंग में आप हाफ टी स्पून के करीब करें ताकि ये जल्दी से ड्राई हो जाए। फर्स्ट टाइम में आपको इसे ड्राई करने में थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन जैसे एक बार ये ड्राई हो जाए ये फटाफट से वो होने लगेंगे। तो मैंने पहला बार ये ड्राई हो गया है मेरा, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो जब ये अच्छे से ड्राई हो जाए, आप चाहें तो इस तरह से इसके नीचे एक बाउल भी रख सकते हैं या फिर कपड़ा भी रख सकते हैं ताकि आपको इसे मिलाने में आसानी हो।
तो जी अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब हम दूसरा बार इसमें Chocolate डालेंगे। तो मैं यहाँ हाफ हाफ टी स्पून डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, कम कम डालेंगे तो बहुत ही फटाफट से ड्राई हो जाएंगे। तो ये दूसरा बार भी मैंने डाल दी, तीसरा बार है ये, आप देख सकते हैं कैसे इसमें Chocolate की कोटिंग होते जा रही है और वो ड्राई होता जा रहा है। ध्यान रहे जब एक बार ड्राई हो जाए तभी आप दूसरा बार इसमें Chocolate ऐड करें। ये प्रोसेस आपको तकरीबन 12 से 13 15 बार करने होंगे। देखिए मैंने यहाँ पर इस प्रोसेस को टोटल 13 बार किया और ये एकदम अच्छे से एकदम इसमें Chocolate की एक अच्छी कोटिंग हो चुकी है और सारे almonds एकदम अलग-अलग हैं और सब में एकदम अच्छे से इक्वली कोटिंग हो चुकी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो जो यहाँ पर नटीज़ आलमंड है वो बन करके तैयार है। मैं आपको इसे कट करके दिखा रही हूँ। आप देखिए ये बहुत ही ज़्यादा क्रंची और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और घर में बनाना भी इसे बहुत ही ज़्यादा आसान है। अब देखिए यहाँ पर ये नटीज़ आलमंड बन करके तैयार है। इसमें एक अच्छी Chocolate की कोटिंग हो चुकी है। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye, take care.